यह मिधिला एलो डियरए स्टुडेंट्स हमारे पास एक क्वेश्चन है यह क्लास 12 डिटर्मिनांज का क्वेश्चन क्या कहता है पहले वह हम पढ़ लेते हैं समझ लेते हैं इसके बाद सॉल्व करेंगे तो प्अलसानी होगी और समझने में भी आसानी होगे यह क्या कह रहा है for the matrix A is equal to 3211 यानि two row two column में दिया हुआ है इनकी value A की value दिया हुए है find the numbers A and B such that A square plus A A plus B I is equals to 0 ठीक है क्या दिया हुए A square plus A A यानि कि यह क्या है small A यह क्या है capital A plus B I यहाँ पर क्या identity matrix है I will have a identity matrix is equals to 0 हमको क्या कह रहा है कि A V की value क्या करें find करने के लिए बोलड़ें A का मान कितना है और B का मान कितना है यह बोलड़ें find करने के लिए ठीक है I hope आप लोगे इस question को समझ गया होंगे तो अब हम solve करते हैं लिखिंगे solution देखिए इसमें एक चीज़ देखिए जो गीवेन है पहले वह हम लिख लेते हैं तो गीवेन A is equal to 3211 इतना है यहां पर तो हम क्या करेंगे पहले इससे हम क्या करेंगे A square की value हम find कर लेंगे इसके बाद आपको A की value दी हुई है इसके बाद क्या है B I identity matrix जो क्या होता है 1001 होती है देखिए यहां से हम क्या कर लेते हैं A square की value को हम find कर लेते हैं A square is equal to a square is equal to a into A अब देखिए A की value लिख लेंगे into A की value लिखेंगे इसके बाद इसको multiply कर देंगे इसको a तो A की value कितने दी हुए 3211 फिर इसको A से लिखेंगे A की value को 3211 अब हम इसको क्या करेंगे multiply कर लेंगे रो पहले वाले का रो और दूसरे वाले के column से multiply कर लेंगे ठीक है ऐसे multiply करते हैं इधर से इसको और इसको इसको इस तरह से multiply करेंगे इसके बाद इसका करेंगे इसको मल्टिप्लाइ ठीक है यहाँ पर 3 को 3 से multiply करते हैं तो करी नाइन हो जागी यहाँ पर पलस होता है तो पलस 2 को ऒन से multiply करेंगे तो तो फिर देखे रहें तो 3 को 2 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो 6 पलस 2 को 1 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो 2 फिर देखे 1 को 3 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो 3 पलस 1 को 1 से करेंगे तो 1 1 को 2 से multiply करेंगे तो 2 पलस 1 को 1 से multiply करेंगे तो क्या हो जागी 1 हो जागी ठीक है अब देखिए यहां से 9 पलस 2 करते हैं तो वो क्या जागी 11 और 6 पलस 2 8 3 पलस 1 4 और 2 पलस 1 is equal to 3 तो यह क्या आए गई अबलएवन नहीं हमारे पास ठीक है और हम को क्या कह रहा है यहां पर क्या कह रहे देखे तो जाता है, कछसल हमें आए उसक्वाइड नावह यहां पर क्या दिया हुआ था a2 पालस a a पालस by is equal to क्या दिए वी थी जीरो और हमको किसकी value find करनी है और बी की value find करनी है तो यहां से अभी अभी a2 की value निकली है क्या निकली है 11843 कि यहां पर देखे एक को क्या करना है करना है स्मॉल एक को जो एक की जो वैल्यू दिये उससे क्या करना है तो एक ही वेल्यू कितनी दिये 3211 यह दिया हुए ना पालस बी से हमको क्या करना है आइडेंटिटी मेट्रिक्स को मैल्टिप्लाइ करना है तो इडेंटिटी मेट्रिक्स टू रो टू कॉलम में क्या होता है 1001 यह होती है ना इस इक कॉलस टू 0 अब देखेंगे यहां से दे मल्टिप्लाइ करते हैं तो 3A, A को 2 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो 2A, A को 1 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो A, A को 1 से मल्टिप्लाइ करेंगे तो A एक में लेके आदाते हैं ठीक है कैसे देखिए 11 पॉलस यहां पर क्या है सबका क्या करते हो फर्स्ट बाला कॉलम ले लेते हैं सबको एड़ में तो यह क्या 11 पॉलस थिरी ए और यहां पर क्या यह प्लस है यह क्या है बी तो बी अब देखिए सेकंड वाला के लिए लेते हैं अगया है इतना जो आ गया है इसको एक पर कर लेते हैं तरफ से बाहर कर लेते हैं तो 11 पलस 3 a यहां पर देख लेजे एट पलस टूए यहां पर पलस जीरो इसको क्या माल लेते हैं ठीक है और देखिए इसका ले लेते हैं फोर पलस जीरो इसको एक्वेशन नमर त्री माल लेते हैं इसको एक्वेशन नमर फोर माल लेते हैं इसमें हम क्या करते हैं किसी दो इक्वेशन को उठा लेते हैं हमको ए और अरो बी की वैल्यू फाइंड करनी है यहा थे यहां से देखें यहां से क्या है 4 plus A प्यांट से आशानी से गहां को A की वैल्यू फैयंड हो जाएगी यहां किसी भी equation में गव्ल शेयं उसको नहींनिख नहीं लेंगे ब्रसाइब ग्राभर धायर हाजाएं म्ाइनस 4 आजाएगी, okay value क्या गई, minus 4, आगे ना, अब देखें, यह जो æ के value minus 4 आगे है, इसको हम क्या करते हैं, कि equation किसी भी equation में put कर देंगे, इसमें थो, atom b है ही नहीं, तो इसमें भी चने ही, तो 1 में put कर देंगे, या 4 में put कर देंगे, तो महा लेते हम की वह इसमें क्या करते है? 4 में पूट कर देंगे, ठीक है? तो, putting the value of A in equation 4, क्या कर देता है? equation No.4 में इस value को पूट कर देता है, देखें, 3 plus A की value कितना दिया हुए? माइनस 4 प्लस बिजिक वह च्थ जीरोब अब दो कि यहां से क्या है कि यह क्या जागी माइनस बजिंग रावले अंक में जो मांदर ललाग ऑन पलस बây is A is equal to 0 अब यहां से देखें इसलिए जहां से क्या गई बी इजिक्वाइस टुक्या गई? 1 आ गई अगे नहीं तो A की वली क्या गई? मैनस 4 और B की वली 1 लिखेंगे हैंस A is equals to minus 4 B is equals to 1 यही कहा है हमारा आंसर है I hope आप लोगों को यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब, एंसर करना ना मुले, थैंक यू